नमसकार दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल में इस वीडियो में हम बात करेंगे अपर बैक पेन के बारे में हमारे गर्दन धीक नीजिट का जो इरिया होता है इमारे दो लड़ ब्लेड की पीचों बीच उस एरिया को हम पीट करते हैं और अपर बैक करते हैं इंग्लिश में और उसमें जबर्दस्त दर्द हो जाता है कभी कबार और दर्द इतना बढ़ जाता है कि वह चारो तरफ फैल जाता है अगर मैं आपको बोलूं कि वह पर्टिकलर पॉइंट बताइए तो आप नहीं बता पाएंगे कहां पे वह दर्द हो फैला हुआ दर्द से रहता है मगर आपको चिंता करने के कोई ज़रत नहीं क्योंकि एक कुछ सिंपल टिप्स और यह एक टेनिस बोल को यूज करके और कुछ एक्सरसाइजेस कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस करके आप इससे पूरी तरह से मुक्ति पा सकते हैं अगर आपको भी अपर बैक प्राइन का सिकायत है तो आप बने रहे हमारे वीडियो के से दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर सुनेत आप सबका अपना फीजियो तरह आप सबसे में रिक्विस्ट करता हूँ कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और में कोई नया वीडियो डालता हूँ हेल्थ रिलेटेड और तो आपको एक नोटिफिकेशन जाएगा जिससे आप हमारे वीडियो को कभी भी मिस नहीं करेंगे दोस्तों हमारे पीट में या फिर अपर बैक एरिया में गर्दन के ठीक नीचे जबरदस्त दर्द होता है काफ जुरत नीचे कि सिंपल टिप्स और ये सिंपल कुछ एक्सरसाइज से पूरी तरह से ठीक हो सकता है लेकिन पहले हम समझना चाहेंगे कि क्यों होता है अचली अपर बैक पें क्यों होता है तो सबसे नंबर वन रिजन इसका है रॉंग पुस्चर या फिर गलत तरीके से हम जब मोबाइल को आगे की तरफ जहांक के देखते हैं ऐसे करके गर्दन को जुका करके लगातार हम आजकल के यंग लोगों में तो एक बना हुआ है यंग क्या सारे बुड़े लोग भी देखता हूं कि मोबाइल में इस तरह से यह लोग यू लगे रहते हैं ऐसे ऐसे करके तो आगे की तरफ जुखना, computer में लगातार काम करना, या फिर नॉर्मली ही लोग forward neck posture इस तरह से, अगर मैं बगल हो करके देखाऊ, यह जो posture है, यह posture अगर आप maintain करते हैं regularly तो आपको upper back problem हो नहीं होना है, तो जैसे जैसे यह wrong posture को हम adopt करते हैं, समय के साथ साथ हमारे peat में, हमारे man spacey में, एक band formation हो जाता है, जिसे हम लोग trigger points भी कहते हैं, या फिर muscle knot भी कहते हैं, अगर आप muscle knots के बारे में, या trigger point के बारे में ज़्यादा जानना चाते हैं, तो आप यह उपर में eye button है, उसमें जाकर कि आप जान सकते हैं कि वो क्या होता है, आपर बैक के muscles में stiffness, एक tightness डेवलप हो जाता है, और हमारे spine जो है, हमारे जो read की अडिया है, आपर बैक एरिया में, थोरा से की एरिया में, वो भी stiff हो जाता है, यह सब चीज का एक मिला जुला असर के वज़े से एक भयंकर धरदों पैदा होता है, तो हम इससे कैसे निजात पाएं, हम क्या करें कि इससे हम आप कोई धर्द से मुक्ते मिलेगा, तो सबसे पहला tips है, stretching exercise, आपको अपने shoulder blade के, जो हम लोग इसको shoulder blade करते हैं, पिछे के तरफ, वो उसके आसपास जो muscles से, उसको stretch करना है, तो सबसे पहले आप क् left side stretch करना है, तो आप इस तरह से हाथ लेजिए, और ये हाथ को इस तरह से लेजिए, कोहनी के पास रखिए, left hand के, और फिर इसको खीचिए ऐसे करके, आपको एक pull feel होगा आपको पीछे की तरफ, इस तरह से खीच करके कम से कम एक minute, यानि कि 60 seconds तक इसको hold करके रखें, फिर इसको relax करें, फिर उसी तरह से आप इस तरफ ऐसे करके stretch करें, खीचे, 60 seconds तक hold करके रखें, फिर धीर धीर रिलाक्स करें, आपको पीछे एक stretch feel होगा, ये कभी भी आप कर सकते हैं, कितना भर भी करें तो उसमें कोई हरजा नहीं है, आप office में भी बैठे-बैठे भी कर सकते हैं ये चीज, यही stretching exercise अगर आप घर में हैं, तो आप लेट के करेंगे, तो और एक तरीका है लेट के करने का, तो आप क्या करिए कि आप पेट के बल लेट जाएं, और दोनों कौनियों को इस तरह से cross करें, और cross करके पूरा एक stretch, इतना cross करें कि आपको पीछे की तरफ एक stretch feel हो, और इस position में लगबग आख एक minute तक इस position को बना के रखें, आप सुबह सुबह ये करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, ये office में तो करना मुस्किल है, सुबह सुबह एक या दो बार करें, फिर साम को भी ये stretching exercise करें, इसके साथ साथ होता ये ही कि हमारे जो read की हड्यों, जो upper back area में, थोड़ा सी किरिया में, जो read की हड्या होती है, जिसे हम लोग vertebral bone बोलते हैं, उस bone में एक stiffness सा पैदा होता है, तो stiffness को release क करने के लिए हमें थोड़ा सा movement लाना है, उस particular point में, उस particular area में movement लाने से ही वो धीरे देरे आपका stiffness release होगा, तो इसके लिए आप क्या करेंगी, कि आप एक chair लेंगे, ये देखिए मेरे पास एक plastic का chair है, मैं आपको plastic का chair recommend नहीं करूँगा, आप अगर लकडी का chair हो, या फिर metallic chair हो, जिसमें कि आपका जो backrest है, उसका height बहुत ज़्यादा ना हो, ये देखिए इसका backrest बहुत ज़्यादा height नहीं है, इस type का आप एक chair ले लें, और मैं demonstration के लिए आपको मैं ये plastic chair दिखा रहा हूँ, मगर आप avoid करें, और आपको safety का ध्यान देना है कि आप गिरे ना, औ और बुजूर्गों को मैं ज्यादा तर बोलूगा कि आप safety का ध्यान दें, कोई अगर साथ हो तो ही करें, तो आप इस तरह से बैठ जाएं, उसके बाद ये हाथ को अपने garden के पिछे ले जाएं, पूरी तरह से आप पिछे lean हो जाएं, और पिछे की तरफ इस तरह से जुक हैं, तो ये करते वक्त कई कई बर आपको एक crackling एक चटकने की आवाज आएगी, वो इसमें घबराने की कोई बात नहीं हो, चटकता है कभी तबी क्योंकि जाम हो गया ना, जाम खूल रहा है तो चटकता है, यही जो exercise है, आप इसको लेट के भी कर सकते हैं, ये जो हमारे vertebral बोन में जो stiffness हा जाता है, इसको रिलीज करने के लिए आप पहले क्या करिए, पहले आप इस तरह से लेट जाएं, ये देखिए, इस तरह से लेट जाएं, और कोसिस करें कि आपका ये जो हिप में हैं, नीज और हिप को बेंड कर लिजे, और ये पूरी तरह से इस तरह से ब आपके अपर बैक एरिया में होगा, वहां के वर्टिब्रा में होगा इस तरह से, खीक है, इसे भी दो से तीन बर करें, नेक्स्ट जो एक्सरसाइस जो मैं बता रहा हूँ, आप इस टेनिस बॉल के जरिए कर सकते हैं, और ये बहुत ही एफेक्टिव है, ये मैं खुद भी करता हूँ अपने लिए, और ये बहुत आसान है, और बहुत ही ज्यादा असरदार भी है, तो इसको करना किया है कि आप ये टेनिस बॉल खरीद ले, कोई भी वाजार में आपको मिल जाएगा, कोई स्पेसल चीज नहीं है, और इसको आप लेट जाएं, और आप अपने पी हैं, वह एक तरह से एक सेल्फ मसाज है, ठीक है, इस तरह से करें, बहुत ही रिलीफ होगा आपको, बहुत अच्छा लगेगा, ये अचली ये भी एक तरीका है टेनिस बॉल के जरीए, आप अपने वर्टीबरल बोल में जो स्टिफनेस है, उसको भी रिलीज कर सकते हैं, औ मसल्स में जो ट्रिगर पॉइंट फॉर्मेशन है, उसको भी रिलीज करता है, और इंस्टैंटली आपको तुरंत एक रिलीफ सा फील होता है, उसके बाद हमें अपने पोश्चर में भी ध्यान देना है, हमें हमेशा एक सही पोश्चर को एडॉप्ट करना है, अगर आपका फोरोड हेड पोश्चर पहले से बन गया है, तो आप पहले से मैंने इसके पर एक वीडियो यहाँ पर जाकर के बनाया है, आप जाकर के देख सकते हैं इसके जाकर के, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो आप जरूर इसे लाइक करे, शेयर करे अपने दोस्त कर ले थैंक्स फर वाची फ्रेंट्स बबाइ